यहां दिल्ली पुलिस की कोशिश है कि यूपी बिहार की और जाने वाले तमाम मलदूरों को सडकों के रास्ते पैदल ना जाने दिया जाए इसलिए दिल्ली सरकार ने डीटी सी की बसों को लगवा दिया है ताकि इन मजदूरों को शेल्टर होम ले जाकर पहले उनकी जाँच की जाए फिर उनके राज्यों की और जाने वाली बसों में बढ़ाया जाए जो पुलिस अधिकारी यहाँ पर पहुँचे हैं उनसे हमारी बात हुई और इन लोगों को शेल्टर होम लेकर जा रही है जहां से इनको इनके प्रजेशों तक पहुँचाने की वरस्ता सरकार की दरब के की जाएगी सड़क पर पैदल जाने के लिए मजदूरों को बस का सहरा मिला तो सारे मजदूर अपने बुरिया बिस्तर समेट कर बसों की ओर जाने लगी इस परिशानी में बैठने का ठोर मिल गया यही सोच कर चल दिये पुलिस के पीछे पीछे यह मजदूर इस हद तक परिशान है कि ने ये तक भी नहीं पता कि अभी नहें कहां ले जाया जा रहा है बस उमीद है कि शायद सरकार की महरबानी बरकरार रहे इनके लिए इतना इत्मिनान ही काफी है कि कम से कम पैदल तो नहीं चलना है भले आज नहीं कल सरकार उनके घर भेजी देगी लेकिन ये सब कुछ तब हुआ जब औरईया में सड़क हादसे में इनहीं मजदूरों के तमाम भाईयों की जान चली गए सरकार ने तब बसों का इंतजाम करना शुरू किया लेकिन सरकार की इस कोशिश से पहले ही हजारों मजदूर अपने घरों की ओर कूच कर चुके थे लखनौव पहुचने पर इन मजदूरों को बसों से इनके जीलों की ओर भेजा जा रहा है दिली से करीब 700 किलोमीटर दूर बहराईश तक का रास्ता कदमों से नापने की सोच कर चले थे ये मजदूर तीन दिन में लखनौव पहुचे हैं जिनकी संख्या 20 के करीम है अब लखनौव में नहें रोका गया है बसों में बैठाया जाएगा अब तक सड़कों पर नंगे पैर चलते मजदूरों के काफिले को देखना मुश्किल हो चुगा था रोज ऐसी तस्वीरें सामने आ रही थी जिन्हें देखकर आत्मा सिहर उठती थी जिस तरह से मजदूरों के जथे सड़कों पर पैदल जाते देखे जा रहे थे और जिस तरह ट्रकों पर भर कर अपने देश जाना इनकी मजबूरी हो गई उसे देखते हुए अब बसों की विवस्था की जा रही है जिन जिन्दगियों का नुकसान अब तक हो चुका है उसकी भरपाई तो नहीं की जा सकती लेकिन आगे हादसों से बचा जा सकता है और उसी की कोशिश में सरकारी बसें लगाई गई है ताकि मजदूर घरों तक महफूज पहुंचे बियोरो रिपोर्ट जी मीडिया